Hello everyone, myself doctor Kuldeep Kaur और आज मैं आपको कुछ Generation Gap के बारे में बताना चाहूँगी। बहुत सारे लोग मेरे पास आते रहते हैं अक्सर अपनी प्रॉब्लम को लेके कि मेरे फादर मेरी बात नहीं सुनते, मेरी मदर मेरी बात नहीं सुनती है, मेरी सिस्टर, मेरे भैया, इस तरह की शिकायतें अपने रिश्तों में करते रहते हैं। आखिर ऐसा क्यों? हम ऐसा क्यों कर रहे हैं? ऐसा क्या Generation Gap, ऐसा क्या हो रहा है? तो Generation Gap एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन के गैप को Generation Gap कहते हैं। लेकिन हम ऐसा क्या कि अपने पिता को कहते हैं कि पिता हमारे हमको नहीं समझ पा रहे हैं, <clears throat> हमारी माँ हमको नहीं समझ पा रही है, हमारी दादी, ग्रैंड मदर, ग्रैंड फादर हमारे नहीं समझ पा रहे हमें। देखिए, हमेशा हम पहली चीज़ हम यंगस्टर को एक बात कहना चाहते हैं कि वो लोग, वो व्यक्ति, आपके मदर फादर जिन्होंने आपको जन्म दिया, वो आपके प्रथम गुरु वही हैं जिन्होंने आपको जन्म दिया, वो पहले गुरु भी कहे जाते हैं। वो अपने बच्चों के कभी भी दुश्मन नहीं हो सकते हैं। बस उनको और आपको समझने का एक नज़रिया अलग है। उन्होंने अपने समय में जो भी देखा वो अपनी परिस्थितियों के अकॉर्डिंग आपको बताते आए और आप अपनी परिस्थितियों के अकॉर्डिंग उनको जज करते आए। अगर वो आपको कहते हैं कि ये कार्य मत करो या ये काम करो या ये काम मत करो, आपको ऐसा क्यों लगता है कि वो आपका बुरा चाहते हैं? उन्होंने एक्सपीरियंस के आधार पे, अनुभव के आधार पे, लाइफ, लाइफ के अनुभव के आधार पे ये शब्द वो आपको बोल रहे हैं, क्योंकि वो आपके सबसे पहले वेल विशर हैं। अगर मदर ने कह दिया कि ये काम करना है बेटा, आपको जल्दी घर वापस आना है, तो वो उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि आप जल्दी घर वापस आना है आपको? आपको लगता है कि वो आपको रात तक पार्टी नहीं करने देना चाहते, आपकी लाइफ में आपको एंजॉय नहीं करने देना चाहते हैं, आपके दोस्तों के साथ मस्ती नहीं करने, ऐसा नहीं है। वो चाहते हैं कि मेरा बेटा या बेटी सेफ से हमारे पास आ जाए। बहुत घर के बाहर जब तक बच्चे रहते हैं, माँ बाप को बहुत सारी टेंशन्स रहती है, बहुत सारी ट्रैफिक है, बहुत सारी कोई और प्रॉब्लम आजकल अचानक से हो जाती है, तो एक वो एक, उनके मन में एक डर सा बैठा रहता है कि अगर हमारा बेटा या बेटी बहुत लंबे समय तक बाहर है तो वो सुरक्षित है या नहीं। अब आपको शायद ये बात नहीं पता कि जब आपने जन्म लिया था तो वो कितनी रातों तक वो जागे हैं जब आपको पाला उन्होंने है, आपको पाल पोस कर उन्होंने बड़ा किया। क्या आपको बात पता है कि वो खुद गीले में सोए होंगे और आपको सूखे में सुलाया होगा? उन्होंने खुद नहीं खाना खाया लेकिन आपको खाना खिलाया है। तो माता पिता कभी भी अपने बच्चों का सबसे पहले, सबसे बड़े वेलविशर हैं और पहले प्रथम गुरु हैं। वो कभी भी अपने बच्चों का बुरा ना सोच सकते हैं ना कर सकते। बस हम उनको नहीं समझना चाहते, वो हमें नहीं समझना चाहते। लेकिन मैं आज फिर अपने बड़े लोगों को, जनरेशन को कहना चाहूँगी, अपने माता पिता को, दूसरों के माता पिता को एक बात कहना चाहूँगी कि अपने बच्चों को अपना दोस्त बनाइए। अब वो समय नहीं है कि माँ बाप और बच्चों के बीच में बहुत दूरी रहे। अब बच्चों को क्या करना है कि अब बच्चों को माँ बाप को अपना एक मित्र बनाना है, एक दोस्त बनाना और बच्चों को भी अपने माँ बाप से सब कुछ सच बोलना है अपने दोस्त की तरह। जैसे हम अपने दोस्त के साथ कंफर्टेबल होते हैं तो अपने बच्चों को एक कंफर्टेबल जोन दीजिए, एक ऐसा जोन दीजिए जिसमें वो आपको सारी बात शेयर कर सके। एक दोस्त होने के नाते वो आपसे वो सारी बातें बोल सके जो उनको बोलनी चाहिए, अच्छी हो या बुरी हो, उनकी सारी बातों को सुनिए और उनकी बातों को सुनने के बाद उनकी एक फ्रेंड होने के नाते मदद करिए। आप ये मत सोचिए सुनते समय कि आप एक माँ हैं, आप एक पिता हैं, क्योंकि जब आप दोस्त होकर उनकी बातों को सुनेंगे तो शायद आप, आप देखेंगे कि आपके बच्चों ने आपको वो बातें शेयर की होंगी जो आज से पहले कभी भी नहीं की। तो हमें दोनों पक्षों को बैलेंस में लाना ही होगा, क्योंकि प्रेजेंट टाइम जो दौर चल रहा है वो दोनों के कोऑर्डिनेशन का ही है। हम ये सोचें कि हम अपने माता पिता की बात नहीं सुनेंगे, आज वृद्धाश्रम हमें क्यों खोलने पड़ गए? केवल और केवल Generation Gap की वजह से। आज वृद्धाश्रम में माँ बाप भरे पड़े हुए हैं और बच्चों के पास समय नहीं है। तो अगर हम Generation Gap जैसे शब्दों को दूर कर दें, हम उनके दोस्त बन के उनके साथ रहें, जैसे हम अपनी बेटी को मानते हैं, बहू को माने, जैसे अपने बेटे को मानते हैं वैसे हम दामाद को ट्रीट करें। तो अगर हम कुछ अपने आप को, अपनी सोच को परिवर्तित करेंगे समय के अनुसार, तो ये हमें शायद वृद्धाश्रम बंद करने पड़ेंगे, हमें ओल्ड एज होम की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। क्योंकि जब हम बच्चों को अपना मित्र मानेंगे तो बच्चे भी हमें अपना मित्र मानेंगे और मित्र मित्र की बात सुनकर दोनों लोग अपना रहते रहेंगे। लेकिन हम क्या करते हैं, अपने बच्चों की लाइफ में इंटरफेयर करना शुरू कर देते हैं। तो बच्चों के साथ जब हमारा इंटरफेरेंस बढ़ जाता है, डिस्प्यूट बढ़ जाता है, तो हम एक ही छत के नीचे रह नहीं पाते। तो मेरी एक सभी से एक कोऑर्डिनेशन रहेगा कि हम बच्चों को भी अपने माँ बाप को समझना चाहिए और माँ बाप को भी अपने बच्चों को समझना है। हम उनके बिना अधूरे हैं और वो हमारे बिना अधूरे हैं, क्योंकि परिवार कैसे बनता है? परिवार माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, चाचा चाची, भाई बहन सबसे मिलजुल कर बनता है। मौसी मौसा, बुआ फूफा सबसे मिलकर बन रहा है। हम किसी भी रिश्ते को इग्नोर नहीं कर सकते। तो प्रेजेंट टाइम में अगर हम चाहते हैं कि हम ओल्ड एज बंद करें तो हम क्या करेंगे, Generation Gap को धीमे धीमे समाप्त करने की कोशिश करेंगे। कई ऐसे बच्चे हैं जिनके माता पिता की डेथ हो चुकी है, तो क्या वो एक नई सोच के साथ ओल्ड एज होम जाकर माँ बाप को अडॉप्ट नहीं कर सकते? जब बच्चे अडॉप्ट किए जा सकते हैं तो माँ बाप को भी अडॉप्ट किया जा सकता है। अब आपको लगेगा उनकी सेवा कौन करेगा, उनकी परवरिश कौन करेगा, तो यही चीज़ को अपनाना है कि अगर हमारे बड़े हमारे साथ रहते हैं तो बहुत सारी चीज़ों में हमें घर को चीज़ों में उनको वो हमें सलाह देते हैं। छोटी छोटी बातों पे हमें डॉक्टर्स के बाद भागना नहीं पड़ता है, वो हमें पुराने नुस्खे बताते हैं। हमें कोई चीज़ भूल जाते हैं तो वो हमारी मदद करते हैं। तो माँ बाप हमें सहारा उस समय देते हैं और आज हम अपने माँ बाप को सहारा दे रहे हैं तो उसमें कोई गलत बात नहीं है।
दोनों को एक दूसरे का साथ देना है। तो हम एक नई सोच के साथ चलें और अपनी दोनों पीढ़ियों को, दोनों जनरेशन्स को साथ में लेकर चलें। तो आप यकीन मानिए सारी समस्याएँ समाप्त हो जाएँगी, ओल्ड एज होम समाप्त हो जाएँगे और ऑर्फेनेज भी बंद हो जाएँगे। माँ बाप भी बच्चे अडॉप्ट करें और जिनके पास बच्चे नहीं, माँ बाप बच्चे अडॉप्ट करें और उनको ऐसी परवरिश दें कि दोनों दोस्त बनकर रह सके, पूरी अपनी लाइफ को हैप्पीली पास कर सके। बस हमें करना क्या है, दोनों की भावनाओं को समझना है और फीलिंग्स को एक जगह पर लाकर मर्ज कर देना है। दोनों को फीलिंग्स एक होनी चाहिए, दोनों की भावनाएँ एक होनी चाहिए। हम कहते हैं हमने उनको माफ़ कर दिया, बड़े कहते हैं हमने माफ़ कर दिया, बच्चे कहते हैं कि तो अगर हम किसी को माफ़ी दे रहे हैं, आप बड़े हैं, आप बड़े को होकर माफ़ कर रहे हैं तो दिल से माफ़ करिए। और बच्चों को भी क्या करना चाहिए, अपने माता पिता की बातों को गौर से सुनना चाहिए। आप यकीन मानिए आपके सबसे बड़े वेल विशर हैं और वो आपको कभी भी कोई भी गलत सलाह नहीं देंगे। अगर आपको लगता है कि वो आपकी बात नहीं सुन रहे हैं तो आप उनको समझाने का प्रयास कीजिए। तो मुझे ये लगता है कि कोई भी माता पिता ऐसे नहीं होंगे जो अपने बच्चों की बातों को ना सुने। माँ बाप हमेशा अपने बच्चों की बातों को सुनेंगे और उन्हें एक अच्छे सलाहकार की तरह सही सलाह देंगे। तो आज हमें एक प्रॉमिस करना है अपने आप से, समाज से और अपनी अंतरात्मा से एक प्रॉमिस करना है कि हम ऐसा कोई भी कार्य नहीं करेंगे जो हमारे माँ बाप को बुरा लगे। और माँ बाप को कहना चाहूँगी कि हम अपने बच्चों को एक दोस्त की तरह हमेशा सलाह देंगे ताकि उन्हें बाहर किसी भी से सलाह लेने की आवश्यकता ना पड़े। आप अपने बच्चों को समझिए और बच्चे अपने माँ बाप को समझें। प्रेजेंट टाइम में केवल और केवल यही नीड है। तो इसी टॉपिक के साथ मैं आपको बस यही सलाह देना चाहती हूँ कि ये एक विषय नहीं था, ये एक भावना थी जो मैंने व्यक्त की। और भावनाओं में शब्दों का कोई मोल नहीं होता है, भावनाएँ जो होती हैं वो अपने आप एक्सप्रेस हो जाती हैं। तो मुझे मेरे मन में मेरी अंतरात्मा ने कहा, मैंने वो बोल दिया। तो मेरी बस एक विनती रहेगी माता पिता से कि वो एक अच्छे दोस्त की तरह अपने बच्चों से ट्रीट करें और बच्चों से एक विनती रहेगी अपने माँ बाप को बहुत सम्मान दें, प्यार दें और वो आपके सबसे बड़े बड़े वेलविशर हैं। और यकीन मानिए कि उनके सिवा सबसे बड़ा वेलविशर वही है, उनसे बड़ा कोई वेलविशर हो ही नहीं सकता है। तो धन्यवाद। Like, share and subscribe my channel.